हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? आप लोग भी ठीक होंगे और हम भी ठीक हैं। तो आज की हमारी रेसिपी है बिरयानी। तो चलिए फिर बिरयानी बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही आसान तरीके से बिरयानी बन रह, बन रही है। तो ये है Mutton Biryani. तो हमने लिया है एक किलो गोश्त और अब उसमें कुछ खड़े मसाले जाने हैं। तो देख लीजिए क्या क्या जा रहा है। छोटी इलायची, बड़ी इलायची, चक्री फूल और लौंग है, जायफल है, तेज़पत्ता है और प्याज है। ये हमने ऐसे खड़े मसाले डाल दिए। अब हम इसमें डाल रहे हैं नमक। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर, बस इतना ही। अब दो ही चम्मच हम डाल देंगे भर के पिसा मिर्च। अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट जो अभी हमने पीसा है। ये देखिए एकदम ताज़ा फ्रेश है। दो चम्मच हमने अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल दिया और अब हम इसमें डाल देंगे ऑयल। देखिए कोई झंझट नहीं है, एकदम इजी तरीक़ा है। सारे मसाले आप इसमें डाल दीजिए और थोड़ा सा हम जार धो के इसमें पानी डालेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना ही डालना है कि हमारे, क्योंकि गोश्त भी पानी छोड़ेगा ना और ऑयल भी पड़ा है, प्याज भी पड़ी है, तो बहुत थोड़ा सा पानी यानी एक कप पानी ही हमको इसमें डालना है। तो बस ये तैयार हो गया। अब इसको हम बंद करके चढ़ा देते हैं हम अपने चूल्हे पे। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने नारियल, सौंफ और इलायची लिया था, इसको हम पीस लेंगे। ये खुशबू के लिए है कि चावल में बहुत अच्छा खुशबू आ जाती है, बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है, तो इसको हम पीस लेंगे। अब ये देखिए हमने लिया एक किलो चावल, एक किलो गोश्त था तो एक ही किलो हमने चावल लिया। अब इसको हम धो के रख देंगे। जितनी देर हमारा गोश्त तैयार होगा उतनी देर हमारा चावल भीगेगा। अब ये देखिए चावल में के पानी में डालने वाले ये खड़े मसाले हैं। अब देखिए एक एक स्टीम हो जाएगी तो फिर हम इसको गैस को स्लो कर देंगे और अगली तीन स्टीम तक के हम स्लो आंच पे पकेगा गोश्त, यानी गल जाने तक के। अब हमने एक पतीले में पानी ले लिया है करीब ढाई लीटर और उसमें हमने ये सारे खड़े मसाले और हरा मिर्च भी इसे चीरा लगा के डाल दिया है। अब इसी टाइम पे हम नमक डाल रहे हैं। अब नमक डालने में एक चीज़ ध्यान रखना पड़ता है कि पानी में नमक तेज़ होना चाहिए। चावल वाले पानी में नमक तेज़ होगा तो ही आपके चावल में ठीक होगा। अगर हल्का होगा पानी में या बराबर होगा तो चावल में नमक कम हो जाएगा। अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल और अब इसको हमने चढ़ा दिया चूल्हे पे बॉयल होने के लिए। जब तक ये बॉयल होता है तब तक कि हम देख लेते हैं हमारे गोश्त का क्या हाल है।
देखिए गोश्त हमारा गल चुका है, अब थोड़ा सा इसको हमें भून लेना है। भून लेंगे हम इसको। और ये देखिए दो हमने प्याज मीडियम साइज़ की काटी थी। अब इसको हम ऑयल में फ्राई कर लेंगे मतलब गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। ये देखिए, बहुत बारीक प्याज काटी है, लच्छे वाली। अब हम इसको निकाल रहे हैं। प्याज हमारी हो चुकी है। हमेशा ध्यान रखिए कि प्याज जितनी डार्क हमको चाहिए उससे एक नंबर पहले ही निकाल लीजिए, क्योंकि कुकिंग कुछ देर तक होती रहती है प्याज निकालने के बाद भी। पानी हमारा खौल गया है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने चावल। ये एक किलो चावल है हमारे, क्योंकि एक किलो मटन है तो एक किलो ही चावल है। ये देखिए हमारा चावल एक कनी रह गई है। अब हम इसको पसा देंगे। हमने एक छन्ना ले लिया है बड़ा और उसमें इन चावलों को हम पसा देंगे। हो चुका है चावल हमारा। अब हम एक फिर से भगोना ले लेंगे और उसमें डालना है हम दो चम्मच रिफाइंड ऑयल, क्योंकि गोश्त में भी तेल है ना अच्छा खासा तो इसमें चावल के भर ही हम डालेंगे। अब हम इसमें डालने सियाह ज़ीरा। सियाह ज़ीरा हमारा चटक जाएगा, फिर हम लगाना शुरू करेंगे अपने चावल की लेयर। एक प्लेट ले लेंगे, चावल बहुत गर्म है, हाथ मत लगाइएगा। एक प्लेट ले लीजिए और प्लेट से लेयर लगाना स्टार्ट करिए। ये देखिए इस तरह से। जितना चावल हमें दो बार में लेयर लगानी है तो आधा चावल तो हम इसी टाइम पे लेयर लगा लेंगे। ये देखिए। अब हम इसमें डाल देंगे जो मसाला हमने पीसा था ना, खुशबू वाला, अब वो मसाला हम लगा देंगे इसके ऊपर। ये देखिए इस तरह से छिड़क के पूरे में लगा देंगे मसाला हम। अब इसी टाइम पे हम लगा देंगे प्याज को जो हमने गोल्डन ब्राउन किया था उसको डाल देंगे, बिरयानी वाली प्याज को। अब हम डाल देंगे इसके ऊपर थोड़ा सा food colour. Food colour optional है, अगर आपको अच्छा लगता हो तो आप डालें, वरना आप प्लेन भी रख सकते हैं। अब हम डाल देंगे जो हमारा गोश्त तैयार है वो पूरा गोश्त हम इसी टाइम पे डाल देंगे। पूरा मटन हमारा इसी टाइम पे पड़ जाएगा। बहुत ज़्यादा तो बिरयानी है ही नहीं कि जो है अलग अलग हमको चावल और गोश्त की लेयर लगानी पड़े। एक किलो चावल है, एक किलो ही मटन है हमारा, तो हम एक ही बार में इसकी लेयर लगा देंगे। और घर में पकाने के लिए झटपट बहुत आसान तरीक़ा है ये ये देख लीजिए। अब बस इसके ऊपर हम जितना भी चावल बचा है डाल देंगे हम।
ये देखें, इस तरह से सारा चावल आप इस पर डाल दीजिए। अब चावल काफ़ी कुछ हद तक ठंडा भी हो गया है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब फिर जो बची हुई प्याज है वो डाल दीजिए, जो मसाले बचे हुए थे खुशबू वाले वो डाल दीजिए और थोड़ा सा फूड कलर ऊपर से डाल दीजिए। ये देखिए इस तरह से। और अब इसको एक प्लेट से ढक दीजिए और इसको दो मिनट खूब तेज़ आंच पे रख दीजिए, फुल आंच पे। और ये देखिए थोड़ा सा ऑयल भी जो प्याज हमने फ्राई किया तो वही वाला ऑयल भी हमने ऊपर से डाल दिया है इसमें। अब फुल आंच पे दो मिनट के लिए हम इसको चढ़ा रहने देंगे, फिर पाँच मिनट स्लो आंच पे छोड़ देंगे और हमारी बिरयानी तैयार हो जाएगी। तो अब हम इसको ढक देंगे। दो मिनट फुल आंच, ऐसी प्लेट से ढकिए कि इसके जो है भाप ना निकलने पाए। तो लीजिए तैयार है हमारी Mutton Biryani, और वो भी झटपट वाली, बहुत ज़्यादा इसमें झंझट नहीं है। तो फिर आप बनाइए हमारी बिरयानी को और हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट्स दीजिए, हमारी रेसिपी को आप शेयर कीजिए। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तो आप देख रहे हैं ना मेरी बिरयानी कितनी खूबसूरत लग रही है, इसको देख के तो भूख ही जाग गई ना। तो ठीक है, चलिए हम तो जा रहे हैं टेस्ट करने, आप लोग भी बनाइए और टेस्ट करके बताइए कि आपकी बिरयानी कैसी।